नमस्कार शिक्षार्थियों, कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम में हमारे तीन विषय हैं: आधारभूत जीव विज्ञान, maternal child and health care and prevention and management of disease and emergency. तो इन तीनों में हम अलग अलग चीज़ों की बात करते हैं और इमरजेंसी वाला जो मॉड्यूल है ख़ासतौर से उस प्रैक्टिकल की हम बात करने आज फिर जा रहे हैं। इस प्रैक्टिकल में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम हैंडल करते हैं इमरजेंसीज़ को। और ये इमरजेंसीज़ को हैंडल करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि इमरजेंसी तो इमरजेंसी है। इसीलिए बेहतर से बेहतर ट्रेनिंग हेल्थ वर्कर्स को दी जाती है ताकि वो किसी भी इमरजेंसी के दौरान वहाँ उपस्थित रहें और उसको हैंडल कर सकें। अब बात आती है कई बार कि हेल्थ वर्कर नहीं भी होता है तो ये सामान्य आदमी को भी ये जानकारी होनी चाहिए। और सामान्य आदमी को ये जानकारी इतनी भी है कि एक हेल्थ वर्कर या नज़दीकी पास में है तो इमीडिएटली उसको इन्फॉर्म करें और या उसको बुलाएं या उसके पास उसको पेशेंट को ले जाएं। तो आज का इस तरह का टॉपिक है जिसमें ना तो हेल्थ वर्कर आसपास है और ना ही कोई घर में हेल्थ वर्कर होता है, लेकिन बर्निंग की जो कंडीशन है यानी जलने की जो कंडीशन है वो कहीं भी किसी भी वक्त किसी समय भी हो सकती है। ऑफिस हो, घर हो या फिर आपका कार्यक्षेत्र हो, किचन हो। तो आज हम बात करते हैं बर्निंग की यानी जलन पर। और इसके संदर्भ में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर स्नेहलता, जो एसोसिएट प्रोफेसर हैं। मैं उनका स्वागत करता हूं स्टूडियो में इस कार्यक्रम के लिए। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका। नमस्कार।
नमस्कार सर, नमस्कार।
तो डॉक्टर स्नेहलता, सबसे पहले मैम आप ये बताएंगे कि ये जो घटनाएं होती हैं ये कहाँ कहाँ हो सकती हैं और किस तरह की इमरजेंसी होती हैं?
जी सर, जलना अगर हम देखते हैं तो ये महिला और पुरुषों को लगभग सेम प्रतिशत में ही होता है, परंतु महिलाओं को अधिकतर घर में हो जाते हैं, जैसे किचन में होता है, और ये ओपन कुकिंग डिवाइसेस रहने से या ठीक से मतलब कुकिंग एरिया प्रॉपर ना रहने के कारण भी हो सकता है। और ये जो जलना है आग से मोस्टली होता है। ड्राई आग से अगर होता है तो जिसे हम बर्न कहते हैं, और लिक्विड से अगर होता है तो उसे हम स्कैल्ड्स कहते हैं। गर्म पानी या तरली कोई भी पदार्थ हो, जैसे गर्म दूध है या इससे हो सकता है। और महिला ही नहीं, बच्चों को भी ये कुकिंग किचन एरिया में ज़्यादा ये बर्निंग होने जलने की चांसेस हाँ चांसेस बढ़ जाता है।
चांसेस होते हैं।
इसके अलावा कोई रासायनिक पदार्थ जहाँ पुरुष की बात होती है जहाँ भी वो काम करते हैं रासायनिक पदार्थों से उससे जलने की अवश्य चांसेस बढ़ सकता है। और या तो
मुझे मुझे लगता है जैसा कि आपने बताया कि रासायनिक पदार्थों से जलने की जो प्रक्रिया है, तो इसमें ख़ासतौर से जो इंडस्ट्रीज़ है, इंडस्ट्रीज़ में जो लोग काम कर रहे हैं या फिर एसिड वगैरह से काम करने वाले लोग हैं।
जी।
कई बार घर में भी जिस एसिड को हम इस्तेमाल करते हैं उस इस्तेमाल के कारण भी कई बार हम जल जाते हैं। तो ये जो केमिकल्स की बात है ये ख़ास तौर से बिल्कुल बहुत ही अलग है और ज़्यादातर इस तरह की घटनाएँ भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती हैं। और जैसा कि आप बता रहे हैं फायर वाला, फायर वाले केसेस तो ख़ास तौर से घरों में बहुत ज़्यादा होते हैं।
हम्म। बहुत कॉमन है।
बिल्कुल, जैसे कि सिलेंडर में कई बार आग लग जाती है, सिलेंडर आग पकड़ लेता है किचन में और अक्सर उस समय घर पे कई बार जो पुरुष लोग हैं वो बहुत कम होते हैं या नहीं होते हैं, तो ऐसी स्थिति में उस महिला को बहुत बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। आसपास के लोग जो हैं उसकी सहायता करते हैं। और भी जैसा आप बता रहे हैं कि हीट से किस प्रकार जलते हैं, जैसे कि दाल या फिर मतलब सब्जी है या फिर हम कह सकते हैं कि चाय, मिल्क, अक्सर जो है मिल्क से भी इस तरह की घटनाएँ हो जाती हैं।
जी।
जी मैम।
जी, जैसे अगर हमने दाल या दूध लगा दिया और वो उबलता रहा और हम कुछ और काम करने लगे और छोटे बच्चे जो है माँ जहाँ रहते हैं वहीं अक्सर आ जाते हैं, तो माँ कुछ और काम करने लगती है, इतने में मेनली जो टॉडलर्स हैं मतलब तीन साल चार साल के जो बच्चे हैं वो स्टोव के बराबर के जो हाइट में आ जाते हैं तो हाथ से वो खींच लेते हैं, तो ये ज़्यादा बढ़ सकते हैं। दूध से, दाल से या गर्म पानी से ये हो सकता है।
जी। बिल्कुल, ये हम अपने इस पिक्चर में देखें ख़ास तौर से तो ये जलने वाली घटनाएँ हैं ख़ास तौर से बच्चों के लिए तो किचन में बहुत ज़्यादा, और बच्चे आते जाते भी रहते हैं किचन में, तो किचन की घटनाएँ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती हैं कई बार।
हम्म। हम्म।
और बच्चे गर्म भगोने को, गर्म उसको कई बार और चीज़ों को उठा लेते हैं, पकड़ लेते हैं हाथ से।
हाँ, कढ़ाई में कुछ नहीं रहता लेकिन कढ़ाई गर्म हो जाती है, अचानक आके बच्चे उसको पकड़ लेते हैं ना, तो
जी बिल्कुल। तो ये ऐसी टाइम पर जो घटनाएँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा शौकफुल होती हैं और बहुत ज़्यादा परेशानी का सबब जो है उनसे बन जाता है।
जी।
और साथ में यदि हम देखें कि इन घटनाओं पर यदि हम कुछ कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए? सपोज जैसे कोई बच्चा जल गया है या किसी महिला के काम करते समय किचन में यदि उसके किसी भी हाथ पर या किसी शरीर के अंग पर अचानक कोई गर्म चीज़ गिर गई है तो इमीडिएटली उसे क्या करना चाहिए?
हम्म हम्म। जी। हाँ, पहले हमें ये देखना चाहिए कि किस अंग पे मतलब जल जल हाँ कितना बाग जला है और कितनी गहराई में जला हुआ है।
कितना भाग जला है।
क्योंकि ये अलग अलग तरीके के हैं कि एक first degree burning, second degree, third degree और फोर्थ डिग्री तक होता है। तो ये डिग्री के अनुसार जो है हमारा उपचार बदलती है। मान लीजिए अगर जलना जो है सुपरफिशियल है कि ऊपर की स्किन लेयर पे ही अगर जल गया है तो सिर्फ जो है लालपन आता है। तो जैसे ही ये जल जाता है तो तुरंत ही नल के नीचे हम 20 मिनट तक लगातार जो है पानी उस जला हुआ पोर्शन पे लग, डालते रहना चाहिए, या हाथ हाथ पे अगर जला तो नल के नीचे हाथ को लगाना चाहिए। ये ध्यान रखना कि 20 मिनट तक। और इससे क्या होता है, अंदर की और जो स्किन की लेयर से वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है। और उसके बाद हल्का सा जैसे 20 मिनट ये होने के बाद उसको आराम से उसे पोंछ कर फिर बरनॉल बरनाल मिलती है। अगर बरनॉल घर में नहीं हो तो देसी घी तो होगा और देसी घी को लगाना है। और उसके बाद गॉज पीस स्टेराइल होगी, उसको लूज़ से उसे लपेट कर रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि जल रहा, जल गया है और आप कुछ और केमिकल उसके ऊपर लगाओ, ऐसा नहीं करना चाहिए।
यह आपने बहुत ही सुंदर तरीके से बताया, लेकिन एक सामान्य आदमी को मैं समझता हूँ कि इस भाषा में समझना शायद मुश्किल होगा और हेल्थ वर्कर्स तो ख़ासतौर से समझ सकते हैं, लेकिन फिर भी किस डिग्री तक जला है ये जानकारी भले ही ना हो, लेकिन इतना ज़रूर पता चल चल जाता है कि जला कैसे है। मान लीजिए जलन हो रही है, त्वचा लाल हो गई है या फिर उस पर फपोले पड़ने लगे हैं, तो ये कैटेगरी से हम पहचान सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि जहाँ शरीर के किसी भाग में जलन पड़ रही है, इसका मतलब कि वो जल गया है उतना भाग, तो उसको इमीडिएटली ठंडे से ठंडे पानी में आ, हम उसको आ, रखें और जितना ठंडा पानी उस पर हम डाल सकें उतना ठंडा पानी डालें, तो इससे क्या हुआ कि जलन जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है।
हाँ सर, मैं यही कहना चाह रही थी कि ठंडा पानी होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आइस क्यूब्स नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना चाहिए।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, लोग अक्सर ये गलती करते हैं, तो ये गलती बिल्कुल ना करें। आइस क्यूब जो है उस पर इमीडिएटली ना लगाएं।
जी।
और यदि फपोले पड़ गए हैं, मान लीजिए जैसे फूल जाती है ना त्वचा, तो ऐसा लगता है कि फोड़े निकल आए हो, तो यदि इस तरह के फपोले पड़ गए हों जलने के कारण, तो उसको कभी अपनी तरफ से नहीं फोड़ना चाहिए। ये विशेष रूप से ध्यान रखने की बात है और हर आदमी को ये जानकारी होनी चाहिए। कई बार बच्चे आग के पास खेल रहे होते हैं और ख़ासतौर से गाँव का जो ग्रामीण क्षेत्र है इसमें हालांकि अब तो कम हो गया है, पहले लोग जो है ठंड के दिनों में आग जला के बैठते थे अक्सर और आग के पास इकट्ठे हो जाते थे ठंड को भगाने के लिए और बातचीत करते रहते थे।
जी।
लेकिन अचानक जो है कई बार इस तरह की घटना हो जाती थी कि किसी बच्चे का हाथ उसमें जल गया, किसी का पैर उसमें जल गया। तो ऐसे समय पे ये जब घटनाएं होती हैं तो घबराएं नहीं, लेकिन सबसे पहले ये देखें कि वो उसका कितना भाग वो जला है और कितना उसमें गंभीरता है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। फफोले यदि फूट जाए तो उस पर सिल्वर सल्फाडाइजिन या जेंसन वायलेट आप लगाएँ। और दूसरा जो ग्रामीण तरीके से हम उपचार कर सकते हैं जो हमारे पास में अवेलेबल है, जैसे कई बार आपके पास में कुछ ऐसी पेड़ पौधे हो सकते हैं जिनके माध्यम से हम जो है उस जले हुए भाग को इमीडिएटली उसका आराम मिल सकता है उसके द्वारा। जैसे कि ये बताइए स्नेहलता मैम।
हाँ जी सर, कभी कभार हमारे पास जेंशन वॉयलेट या ऐसे ऑइंटमेंट नहीं होता है तो घबराना नहीं चाहिए। हर घर में आजकल कुछ पौधे तो मिल ही जाते हैं, जैसे कि एलोवेरा, नाम तो आप लोग सुने होंगे। तो एलोवेरा अगर है तो इस एलोवेरा का आ, इसको हम ये इस तरह से होता है, ये एलोवेरा पेड़ का हम इसका अगर तोड़ देते हैं तो इसके अंदर ये गूंद निकलती है और ये रस निकलता है। ये रस को जहाँ पर भी अगर दाग है, जैसे हाथ में है जल गया, तो हाथ के ऊपर इस तरह से आराम से हर एक घंटे में ज़्यादा प्रेशर ना लगाते हुए सिर्फ ऐसे ऊपर ही ऊपर ऐसा लगाना चाहिए। इससे क्या होगा, हीलिंग जो होती है सुपरफिशियल बर्निंग में बहुत अच्छा लाभदायक होगा। ये ना रहे तो भी हमारे पास जैसे घी, घर में हर घर में घी होता है, गाय का देसी घी लेकर इस घी को हम यूँ लेकर इसको भी हम लगा के आराम से लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, हीलिंग जल्दी होगी, साथ साथ में बैक्टीरियल की ग्रोथ नहीं होता है, एंटीबायोटिक्स देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और बाकी और भी कुछ जड़ी बूटियाँ होते हैं हमारे पास।
जैसे नारियल का तेल हम लगा सकते हैं।
हाँ, ये ना मिले तो गोले का, जैसे नारियल की तेल भी शीत होती है, ठंडक होता है, तो उसे भी हम लगा दें तो हीलिंग में जल्दी हेल्पफुल होता है। आ,
मुझे लगता है कि जैसे आपने बताया ख़ास तौर से एलोवेरा, एलोवेरा तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा मिल सकता है और जिन लोगों के यहाँ नहीं है तो मैं सम, समझता हूँ कि हेल्थ वर्कर्स खास ख़ास तौर से इस बात पर ध्यान दें, वो अपने यहाँ भी इस तरह के एलोवेरा के जो पौधे हैं उनको उगाएँ और आसपास भी इनको उगाने में लोगों को एडवाइस करें।
जी,
तो इसका बहुत बड़ा लाभ न केवल जलने में ही है, ये बहुत बड़ा काम करता है। इसका इस्तेमाल हम खाने में भी करते हैं कई बार और कई बार जगह लगाने में भी करते हैं, सुंदरता बढ़ाने में भी इसका हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो प्लांट है। जी।
पौधे ना हो तो आजकल एलोवेरा जेल भी मिलता है, जेल जेलीस मिलते हैं, वो ट्यूब भी लगा सकते हैं।
सबसे बड़ी चीज़ जो है वो प्रोटेक्शन की है। मान लीजिए आपका हाथ बहुत ज़्यादा तेज़ी से जला हुआ है या फिर ऐसा लग रहा है कि आग जो है कपड़ों में लग गई है, तो वहाँ पर प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। उस प्रोटेक्शन के लिए हमें करना क्या है कि उसको हमें हमारा हाथ भी ना जले और हम ऐसी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं ख़ास तौर से। जैसे देखें कि प्रोडक्शन के लिए बहुत बढ़िया ये जो है इसका हम ग्लव्स का इस्तेमाल करते हैं जो आग से हमें तो बचाएगा बचाएगा और इमीडिएटली जहाँ पे भी गर्म कपड़े या जल रहे हैं या कहीं भी आग लगी हुई है, उसको हम इमीडिएटली इस तरह से पकड़ करके हम उसको रोक सकते हैं या उस भाग को हम इमीडिएटली कवर कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि हमारी जो आग है उस शरीर की जहाँ कपड़े पर लगी हुई है तो वो कपड़े की आग जो है इमीडिएटली बुझ जाती है और आग ख़त्म होने से इमीडिएटली हमें रिलीफ मिलता है। तो ये प्रोटेक्शन भी हो गया और यहाँ पे इसका प्रिवेंशन करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैम ने बताया, उसके बाद में हम आवश्यक जो भी चीज़ हमें मिलती है, जैसे गोले का तेल, नारियल का तेल या फिर एलोवेरा जेल की जैसे हम बात कर रहे हैं, तो एलोवेरा जेल का ये जो इसके अंदर जो गुदा है इसको हम निकाल सकते हैं। नहीं भी निकालें, थोड़ा सा फाड़ करके भी हम ऐसे करके और आसानी से कई टुकड़े हम इसको बांट सकते हैं। और जैसा बताया कि इसको इस तरह से जहाँ भी जो भाग जला है उसको धीरे धीरे करके हम रब कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा प्रेशर कहीं लगाने की आवश्यकता नहीं होगी और धीरे धीरे करके इस तरह से हमारा पूरा जो जला हुआ भाग है इस पर बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा और इमीडिएटली ये हील भी होगा। तो ये ऐसी प्राकृतिक औषधियाँ, क्योंकि ध्यान रखना चाहिए कभी भी प्रकृति जो भी चीज़ हमेशा पैदा करती है, प्रोड्यूस करती है, वो मानव के लिए, सभी जीव जंतुओं के लिए करती है। तो ये जो चीज़ें हैं प्रकृति ने हमें दी हैं, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। जो अगर ये चीज़ें हमें मिल जाती हैं तो आसानी से हम अपनी बहुत सारी रोगों को ठीक कर सकते हैं और किसी भी समय आपातकालीन स्थिति में हम उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। जी मैम,
आ,
और क्या-क्या हम इस्तेमाल कर सकते हैं?
आ, इसके अलावा चंदन भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ पे हमें जलने के बाद जो है वहाँ से दाग अंदर से बहुत बर्निंग सेंसेशन मिलती है तो हम चंदन घर में चंदन होगा तो चंदन को घिस के इसकी लेप भी लगा सकते हैं। आ, ये चंदन है सर ये चंदन है।
ये चंदन जो इसको घिसना है पहले?
हाँ, पानी में घिस के उसका लेप बहुत पतला सा लेप हम उसके ऊपर लगा सकते हैं और दिन में दो से तीन बार लगा सकते हैं इसे।
जी। तो जैसा कि सभी जानते हैं कि चंदन जो है बहुत ठंडा होता है और चंदन का इस्तेमाल ख़ास तौर से हम अपना तिलक लगाने में और अपने मस्तक पे लगाने पे भी करते हैं। और जो अगर चंदन को जो अगर हम ठीक से सिल पे घिस करके जल्दी से और इसका जो भाग है, जहाँ भी जला हुआ भाग है, उसको यदि हम उस त्वचा पर लगाते हैं तो वहाँ भी इमीडिएटली ठंडक मिलती है और जलन कम हो जाती है और धीरे धीरे करके उसका असर होने से जो जला हुआ भाग है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है और हील अप हो जाता है। जी।
इसके अलावा एक मुलेठी है ये भी एंटी इन्फ्लेमेटरी जैसा काम करता है और इसका भी हम घिस के पानी पानी में घिसकर जैसे चंदन को लगाया वैसा ही हम लगा सकते हैं।
तो सेम इसी तरह से मुलहठी का इस्तेमाल भी हम कर सकते हैं और मुलहठी भी बड़ी आसानी से हमारे आसपास जो है मिल जाती है। किसी भी ग्रामीण इलाके में जो हमारे आसपास जो जनरल स्टोर हैं वहाँ हमें आसानी से मिल जाती है, चाहे वो मुलेठी है, चंदन हालांकि थोड़ा सा हमें बड़ी दुकान से मिलता है, लेकिन घर पे अक्सर ये चीज़ें हमें मिल ही जाती हैं, तो इनका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ गोले का जो तेल की यदि हम बात करें तो घी भले ही हमारे घर में ना मिले, लेकिन गोले का तेल अक्सर हम इस्तेमाल करते हैं, तो गोले का तेल हमें आसानी से मिल जाता है, जो कि जले हुए भाग को न केवल कवर अप करता है, जलन को कम करता है, बल्कि एक तरह से उसमें एक एंटीबायोटिक का भी काम करता है और बहुत जल्दी उसको हील अप करता है। जी।
एक मैं हमारे फ्रेंड का एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाह रही हूँ सर।
जी।
वो नेचुरोपैथी के डॉक्टर हैं। 80 परसेंट उनका बर्न्स हुए थे, तो एक हफ्ता के लिए उनका एडमिट किया गया था हॉस्पिटल में।
जी।
उसके बाद जब उन्होंने खुद मतलब डिस्चार्ज करवा कर वो यही किया था कि गाय का जो घी है वो पूरा मतलब बहुत अच्छा आधी इंच की थिकनेस से वो डेली लगाया करते थे उनको, और दो महीने के बाद उनका मतलब कंप्लीट क्योर हो गया। जो बर्न्स के बाद जो दाग होते हैं वो भी मैक्सिमम तौर तक वो कम हो गए थे, और डॉक्टर्स भी दोबारा जब फॉलोअप में वो हॉस्पिटल गए थे तो वो भी शॉक हुए थे कि इतना अच्छा क्या कैसे हुआ और क्या आपने अपनाया। तो उन्होंने शेयर किया था ये चीज़ कि सिर्फ मैं कुछ नहीं किया, सिर्फ गाय का घी से ही मेरा ये ठीक हो गया।
बिल्कुल, यहाँ ये समझने की बात है कि जैसा हम बात कर रहे हैं गाय के घी की या गोले के तेल की, तो उसके अंदर जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो हमारे जो जले हुए भाग हैं, जो अगर हम इस पिक्चर के माध्यम से देखें, अलग-अलग ये पिक्चर्स में बर्निंग की स्टेजेस दिखाई हुई हैं, first degree, second degree, third degree, किस तरह की कैटेगरी है। तो कई बार ज़्यादा जल जाए और उसको हम मेडिकल तक रेफ़र कर देते हैं, लेकिन यदि कम भाग जला है तो उसको हम आसानी से कोशिश करेंगे कि घर पे हम हील अप कर लें और इन चीज़ों के माध्यम से हम ठीक भी कर सकते हैं। जहाँ हमें ज़रूरत है पट्टी की तो हम पट्टी बांध सकते हैं, लेकिन जले हुए भाग पर कितनी पट्टी बांधना है इस बात का हमें ध्यान रखना है कि कहीं ऐसा ना हो कि स्किन जो है इस पट्टी के साथ ही खींचाए। और जो अगर हमारी स्किन कहीं भी मान लीजिए फपोले नहीं पड़े हैं या बहुत ज़्यादा नहीं बर्न हुई है तो हम इसमें कॉटन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कॉटन लगाने से थोड़ा आसानी रहेगी और कॉटन उस भाग पर रखने के पश्चात में उस पर हम पट्टी बांध सकते हैं, पट्टी लपेट सकते हैं, ताकि वो बहुत ज़्यादा आगे दर्द की स्थिति ना बने। और आवश्यकता पड़ती है कई बार टिटनेस का इंजेक्शन लगवाने की, तो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर वहाँ आसपास है आपके, तो इमीडिएटली आप उसको इन्फॉर्म करेंगे। तो जो काम आप नहीं कर पा रहे हैं वो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर आप पिक्चर के माध्यम से देख सकते हैं कि किसी वन केस में जो हेल्थ वर्कर है इमीडिएटली उसमें उसको किस तरह से पट्टी बांधता है, किस तरह से उसको देखता है, किस तरह से क्योरी करता है और उसको एक इंजेक्शन दे देता है टिटनेस का, ताकि आगे की किसी तरह की कोई समस्या ना बने। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत आवश्यक हैं, इनको समझना चाहिए। स्वास्थ्य कार्यकर्ता को यदि वहाँ अवेलेबल है तो क्या-क्या करना चाहिए, इस चीज़ पे हम ज़रूर बात कर लेते हैं। एक तो भरपूर मात्रा में पानी या ग्लूकोज या ओ आर एस का जो घोल है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको उस पीड़ित व्यक्ति को यानी पेशेंट को आप पिलाएं। यदि एसिड से या किसी वेस्ट से यानी अम्ल या क्षार से आप जले हैं, त्वचा या आपकी जल गई है, तो वहाँ इतना पानी डालिए, इतना पानी डालिए कि वो पानी के साथ ही जितना भी डाइल्यूट हो सके वो डाइल्यूट हो जाए और उस हिस्से से अधिक से अधिक वो एसिड या जो वेस्ट है वहाँ से निकल जाए। क्योंकि स्किन पे जब ज़्यादा ये समस्या होती है ना, एसिड वहाँ जब तक लगा रहेगा तब तक वो आपकी स्किन को जलाता रहेगा, तो अधिक से अधिक वहाँ पानी हमें डालना है।
जलाता रहे।
और तीसरा फिर हम आपको बता देते हैं कि जुगर बहुत ज़्यादा गंभीर स्थिति बनी हुई है, तो मरीज़ को क्या करेंगे, इमीडिएटली अस्पताल को हम रेफ़र करेंगे ताकि उसका ट्रीटमेंट हॉस्पिटल में हो सके। क्या ना करें, इस बात को भी हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है। यदि फफोले पड़ गए हैं त्वचा पर तो इनको हमें छेड़ना नहीं है, इनको हमें फोड़ना नहीं है किसी तरह से, और डॉक्टर का परामर्श लिए बिना हम किसी तरह का कोई सलाइन वगैरह नहीं चढ़ाएं और जल्दबाजी में कोई ऐसा हम काम ना करें। अपनी तरफ से एंटीबायोटिक्स वगैरह देने की कोशिश भी हम ना करें। जो घर का उपचार है वो घर के हिसाब से ठीक है, उतना हम करें। तो ये चीज़ विशेष रूप से ध्यान रखने की है। तो ख़ास तौर से यहाँ डॉक्टर स्नेहलता जी, आपके पास जिस जिस तरह के पेशेंट आते हैं, जले हुए, कम जले हुए, या किस तरह के पेशेंट आपके पास आते हैं?
हाँ सर, हमारे पास अलग अलग तरह के आते हैं। कभी कभार जो है फर्स्ट डिग्री वाले सुपरफिशियल वाले आते हैं, कभी कभार जो है पूरा त्वचा जल गया है, अंदर मांसपेशियां, हड्डियां तक जले हुए भी आते हैं। तो उसमें हम यही देखते हैं साथ में कि कम्युनिटी हेल्थ वर्कर साथ में आते हैं या आशा वर्कर हमारे साथ आते हैं, तो वो पहले से ही कुछ फर्स्ट एड करके ही आते हैं। और कुछ कुछ जो है वो आ, कुछ मतलब मिस्टेक्स भी होती हैं, जैसे कि उनको पता है कि अगर जल गया तो 20 मिनट तक ठंडा पानी रखना चाहिए, तो वो तो ठीक है, एक हिस्से में जल गया तो वो ठंडा पानी, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर पूरे शरीर में 80 प्रतिशत या 90 प्रतिशत अगर जल जाते हैं तो उसमें भी लगातार ये पानी डालते हैं। उससे क्या होता है कि वो शरीर का तापमान गिर जाता है और हाइपोथर्मिया या हाइपोथर्मिक शॉक से वो लेकर आते हैं।
होने के चांसेस हो जाते हैं।
हाँ हाँ होने के चांसेस। और हमारे पास इस तरह से आते हैं, वो कहते हैं कि हमने लगातार जो है बाल्टी में पानी भर भर के उनके ऊपर डाल दिया, उसके बाद से उनका होश नहीं है।
जी
तो ये मिस्टेक्स ना करें, कि अ,
यानी कि अधिक से अधिक या जल गए हैं और आ, कई बार कपड़ों में आग लगी हुई है तो हमें इमीडिएटली कोई कंबल या इस तरह की चीज़ लेकर के हमें इमीडिएटली उसे कवर अप करना चाहिए ताकि उसकी आग वहाँ बुझ सके।
जी। तो जी। जी। बिल्कुल। अगर इस तरह से होता है तो पहले तो जो कपड़े हैं उन कपड़ों को हटाना चाहिए, जो ईज़िली निकलता है उसे निकालना है और जो चिपक जाता है शरीर से उसे ना निकालना चाहिए और दूसरा कंबल को लपेट कर ताकि वो शरीर का तापमान बचा के रखे और तुरंत ही वो हॉस्पिटल को लेकर आना चाहिए।
जी। यहाँ मैं एक टिप्स देना चाहूँगा उन घरेलू महिलाओं के लिए या उन घर के सभी लोगों के लिए, उन परिवार के लोगों के लिए जहाँ पर सिलेंडर के साथ में खाना बनता है, जहाँ पर गैस सिलेंडर के माध्यम से आ, काम हो रहा है। तो गैस सिलेंडर कई बार क्या होता है कि लीकेज हो जाता है, उसके पाइप से आग निकलने लगती है। तो ऐसे समय में बहुत ही सावधानी से काम लें, खासतौर से जूट का यदि आपके पास बोरा है, कोई टाट की चीज़ है, तो इमीडिएटली पानी में भिगो करके उसको आप कवरअप कर सकते हैं। या कोई आपकी हैवी बेडशीट है जो कॉटन की है, उसे पानी में भिगो करके यदि आप सिलेंडर के ऊपर डाल करके उसे पकड़ते हैं तो आपकी जो आग है वहाँ निकल रही होती है, वो आग इमीडिएटली बंद हो जाती है और जो भी आगे होने वाला नुकसान है उससे बचा जा सकता है। जो भयंकर विस्फोट है घर में उससे बचा जा सकता है। तो आग जो है बहुत भयंकर है, हालांकि ये जीवन भी देती है, जीवन कई बार ले भी लेती है। ध्यान रखिए, आग से बचना है और आग का सही इस्तेमाल करना है। और यदि आप हेल्थ वर्कर हैं तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी है। डॉक्टर स्नेहलता जी हमारे साथ इस कार्यक्रम में सम्मिलित रहीं, उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई आपको बहुत ही ठीक से कि किस तरह से हमें आग के माध्यम से लोगों को बचाना है और उनकी सेफ्टी करनी है। और जो लोग सामान्य रूप से जो आग के साथ में कहीं ना कहीं काम करते हैं उनको अपना ध्यान रखना है। इसी के साथ हमें लगता है कि ये कार्यक्रम आपको ठीक लगेगा और कहीं आवश्यकता हो तो आप हमको बताइएगा। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।
नमस्कार।